अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Abdullah Afridi from GM Corporation और आज इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ semi automatic nine M calibre H K V P nine जो कि heckler and Koch company की बनाई हुई पिस्टल है और ये जर्मनी कंपनी है, काफ़ी मशहूर कंपनी है। 1948 में ये कंपनी बनी थी। काफ़ी रिलायबल पिस्टल्स और आ, सब मशीन गन्स बनाती है। आ, बहुत ज़्यादा मशहूर है पूरी दुनिया में। आज इसकी हम H K V P nine की डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और इसकी प्राइस टैग के बारे में आपको बताऊंगा कि मार्केट में इसकी क्या रेट चल रहा है। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले हमारे जितनी भी फायर आर्म्स रिलेटेड वीडियोज़ हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया, स्टार्ट करते हैं। H K V P nine ये आपको Heckler and Koch की बॉक्स पैकिंग में मिल जाती है। फ्रंट पे आपको HK का लोगो मिल जाता है। बॉक्स को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है, तो अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो इसको पढ़ सकते हैं। चाइल्ड लॉक है, घर में जब आप हो और बच्चों से सेफ रखने के लिए आप फिर इससे इसको लॉक कर सकते हैं। ये स्ट्रिप्स है, डिफरेंट स्ट्रिप्स है हाथ के लिए, हैंड ग्रिप के लिए, ठीक है। जिस तरह आपका हाथ इसमें फिट होता है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मैगजीन के साथ ये आता है। 17 शॉट मैगजीन कैपेसिटी है, रेड फॉलोवर के साथ, ठीक है। आ, नीचे बेस प्लेट जो है वो पॉलीमर का है, ऊपर स्टील पतरी से बना हुआ है, काफ़ी खूबसूरत फिनिशिंग में है। इस साइड पे मेड इन जर्मनी लिखा हुआ है HK, और यहाँ पे आपको इंडिकेटर भी मिल जाता है। मैगजीन लोडर भी आपको मिल जाता है, इसके थ्रू आपको आसानी होती है मैगजीन को फास्ट लोड करने में। पिस्टल की तरफ आते हैं। H K V P nine सबसे पहले इसकी ओवरऑल लुक और डिज़ाइन के ऊपर बात करते हैं तो इसकी जो ओवरऑल लुक और डिज़ाइन है वो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी फिनिशिंग में बनाया है। आपको पैक्टेनी रेल मिल जाता है, फ्रंट सरेशंस भी मिल जाती है, बैक सरेशंस मिल जाती है और ये ऑप्टिक रेडी पिस्टल है। अगर आप रेड डॉट साइट लगाना चाहते हैं तो आप इस पर डायरेक्ट लगा सकते हैं। एडजस्टेबल साइड्स है, अगर आप इसको एडजस्ट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त फिनिशिंग में इसको बनाया है Heckler and Koch ने। इसकी जो हैंड ग्रिप है इसमें आपका हाथ बहुत अच्छी तरह से फिट हो जाता है, तीनों उंगलियां इसकी हैंड ग्रिप में आ जाती है और हैंड ग्रिप थोड़ा सा कर्व है तो इस वजह से आपका जो हाथ है वो काफ़ी कंफर्टेबल रहता है इसकी हैंड ग्रिप में। इसमें आपको मैनुअल सेफ्टी ऑप्शन नहीं मिलता, ठीक है। और यहाँ पे आपको H K V P nine की इंग्रेविंग मिल जाती है, यहाँ पे 9mm और आ, सीरियल नंबर आपका इस पिस्टल का वो स्लाइड के ऊपर, बैरल के ऊपर और बॉडी के नीचे मिल जाता है।
Nine M M semi automatic pistol है और इसमें आपको तीन तरह की सेफ्टीज़ मिल जाती है। एक इसका लोडेड चैम्बर इंडिकेटर, जब आपका ये पिस्टल कॉक हुआ हो तो ये इंडिकेट करता है कि ये पिस्टल आपने कॉक किया है, ठीक है। और ट्रिगर लैच सेफ्टी आपको मिल जाती है ग्लॉक की तरह, सही है। और एक फायर पिन ब्लॉक, जब आपसे ये पिस्टल गिर जाए तो ये ऑटोमेटिकली फायर पिन को ब्लॉक करता है। हैंड ग्रिप भी बहुत अच्छा है, आपका हाथ बहुत अच्छी तरह से इसमें फिट हो जाता है। पॉलीमर में है, नीचे बॉडी पॉलीमर से बनी हुई है, ऊपर स्टील से बना हुआ है। ओवरऑल डायमेंशन के ऊपर बात करते हैं तो इसकी जो ओवरऑल लेंथ है वो आपको 7.34 इंचेस तक इसकी ओवरऑल लेंथ आपको मिल जाती है। चौड़ाई इस पिस्टल का 1.32 इंचेस है। वेट जो है आ, इस कंडीशन में जब इसके साथ एम्प्टी मैगजीन लगा हो तो इसकी ओवरऑल वेट बन जाती है सात सौ तिरपन ग्राम्स। बैरल लेंथ आपको 4.9 इंचेस तक मिल जाती है और हाइट आपको 5.41 इंचेस तक मिल जाती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। इस पिस्टल का बैरल लाइफ जो है एच के की तरफ से वो बताते हैं कि टेन थाउजेंड राउंड्स जो है वो सर्विस लाइफ है इस पिस्टल का, लेकिन अदर्स मॉडल पे इन्होंने एच के कंपनी ने उस पर ninety one thousand plus fire कर चुके हैं। तो मतलब इसकी जो बैरल है वो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है और इसकी बैरल में सिक्स ग्रूव्स होती है, ठीक है। पॉलीगोनल सिक्स ग्रूव्स बैरल है इसमें, कोल्ड हैमर फोर्ज बैरल लगी हुई है इसमें, तो ये काफ़ी रिलायबल बैरल होती है। आ, और इसकी वारंटी जो है सिविलियन और कमर्शियल परचेजर्स के लिए वो लिमिटेड लाइफ टाइम वारंटी है और लॉ इन्फोर्समेंट के लिए वन ईयर और मिलिट्री के लिए ये वन ईयर वारंटी प्रोवाइड करते हैं। तो अभी इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं। तो H K V P nine की डिटेल्स आप लोगों ने देख लिया है। ये काफ़ी खूबसूरत और रिलायबल पिस्टल है सेल्फ डिफेंस के लिए। फिनिशिंग भी काफ़ी बेहतरीन है इस पिस्टल की। और एच के कंपनी ये आपको पता है कि काफ़ी मशहूर है पूरी दुनिया में, लोग इसकी फायर आर्म्स पसंद करते हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में उस तरह नहीं है। आ, पाकिस्तान में सिर्फ जो नामे घराने नाम्स है, ब्रांड्स है, उनकी पिस्टल्स पसंद करते हैं, ग्लॉक वगैरह। लेकिन एच के जो है ये पूरी दुनिया में मशहूर है और इनकी प्रोडक्ट्स काफ़ी रिलायबल होती है। अभी इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं तो H K V P nine ये ऑप्टिक रेडी पिस्टल है और ऑप्टिक रेडी पिस्टल्स अगर वो ग्लॉक है या कोई और है तो वो थोड़ी सी महंगी होती है। H K V P nine optic ready ये आपको मिल जाता है साढ़े पाँच लाख से लेकर छः लाख के बीच में। डिपेंड करता है, अप एंड डाउन होता रहता है। मार्केट में इंपोर्टेड पिस्टल जो है वो कभी भी फिक्स नहीं रहती, प्राइसेस फ्लक्चुएट करती रहती है। तो अगर ये आ, नीचे आ गई तो आपको मार्केट की मार्केट रेट के हिसाब से हमारी कंपनी से भी मिल जाएगा। अगर ऊपर होगी तो ऑब्वियसली उस रेट में आपको हम प्रोवाइड करेंगे। मार्केट प्राइस वो हमारी रेंज में नहीं होती, वो हमारे पावर में, हमारे हाथ में नहीं होता कि हम उसको कंट्रोल करें। अक्सर व्यूअर्स जो है वो कमेंट करते हैं कि यार प्राइसेस जो है वो ज़्यादा है, तो वो मार्केट के हिसाब से हम चलते हैं। और अभी इंपोर्ट खुल गए तो शायद ये नीचे भी आ गई, नीचे भी आ जाए, लेकिन अभी मौजूदा इसका ये रेट चल रहा है। तो अगर आप लोगों ने HK vp9 के हवाले से हमारे साथ कंटेक्ट करना है तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और गूगल पे आप हमें सर्च कर सकते हैं, आपको हमारा कंटेक्ट नंबर वहाँ से मिल जाएगा। जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए HK के हवाले से या कोई और फायर आर्म्स के हवाले से, इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो hk vp9 के हवाले से। हम मुलाकात करेंगे अगली वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।